तो बेटा ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, construct the following triangles ABC. इसमें एक ट्रायंगल एबीसी ड्रा करनी है, ट्रायंगल का नाम दे दिया है। Draw the perpendicular bisector of their side. वो जो ट्रायंगल बनेगी उस ट्रायंगल की तीनों साइड्स का हमने Perpendicular Bisector ड्रा करनी है। एंड वेरीफाई देयर कॉन्करेंसी, और देखना है कि वो तीनों जो उसके राइट जो Perpendicular Bisector हैं वो एक ही पॉइंट के ऊपर मिल रहे हैं। और ये भी बताना है कि do they meet inside the triangle, और ये बताना है कि ये क्या वो एक ट्रायंगल के अंदर की साइड पे मिल रहे हैं, वो हम नुक्ता है यानी एक ही पॉइंट पे मिल रहे हैं। तो ये तीनों इसकी ट्रायंगल है, इसको हम बारी बारी ड्रा करके मैं आपको सबसे पहले तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं बता दूं कि Perpendicular Bisector या राइट बाइसेक्टर, उर्दू में عمودی ناصف कहते हैं, ये एक ही चीज के सारे नाम है, इसमें कोई फर्क नहीं है कि Perpendicular Bisector लिखा हो तो हम उसको राइट बाइसेक्टर कह दें तो इसका मतलब और हो जाता है, या عمودی ناصف उर्दू मीडियम में तो वो और, और हो जाता है, ऐसा नहीं है, ये तीनों एक चीज के नाम है।
तो
तो बाइसेक्ट का मतलब होता है बाइसेक्ट किसी चीज को हाफ कर देना, निसफ कर देना, ठीक हो गया। तो लेकिन इसके साथ साथ वो होता है परपेंडिकुलर, जो बाइसेक्ट कर रही होती है लाइन, जैसा ए बी हमारे पास लाइन है तो इसको एक्स वाई बाइसेक्ट कर रहा है, तो बाइसेक्ट करने के साथ साथ ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर भी है, राइट एंगल भी बना रहा है, अमूद भी गिरा रहा है, एक ही बात है, ये तीनों एक ही बात है। तो यानी कि इसका मतलब होता है राइट एंगल या परपेंडिकुलर या अमूद, यानी कि 90 डिग्री का एंगल भी बना रहा है। तो एक ऐसी लाइन इसको कट कर रही है जो इसको कट करने के साथ साथ, यानी हाफ करने के साथ साथ, इसको बाइसेक्ट करने के साथ साथ 90 डिग्री एंगल की डायरेक्शन में उसको वो कट कर रही है। जिस तरह इसकी मैं दूसरी मिसाल दी है, ये ये भी इसका ए बी है, ये इसका मिड पॉइंट है, ये एक्स वाई लाइन भी इसको बाइसेक्ट तो कर रही है लेकिन ये इसका परपेंडिकुलर नहीं है, ये 90 डिग्री का एंगल नहीं है। तो लिहाजा हमारे सिलेबस में जो यूज होनी है ना वो ये Perpendicular Bisector ही है, जिसको राइट बाइसेक्टर या عمودی ناصف कहते हैं। उम्मीद है कि आपको समझ में आया क्या होगा कि ऐसी लाइन जो 90 डिग्री एंगल के साथ किसी लाइन को बाइसेक्ट कर रही हो, हाफ कर रही हो, उसको Perpendicular Bisector या عمودی ناصف या राइट बाइसेक्टर कहते हैं। इनमें से कोई भी नाम बोल दें तो आपने कंफ्यूज नहीं होना कि वहां Perpendicular Bisector है तो हमने राइट बाइसेक्टर कह दिया, शायद गलत हो गया, ऐसी बात नहीं है। तो ये बेटा फर्स्ट जो इसका पार्ट है इसमें ये डाटा गिवन है, ए बी दिया हुआ है, एंगल ए दिया हुआ है, एंगल बी दिया हुआ है। तो ए बी साइड गिवन है तो सबसे पहले ए बी लाइन स्केल के साथ हमने 5.3 सेंटीमीटर ड्रा कर ली। अब एंगल ए के ऊपर 45 डिग्री एंगल बनाते हैं और एंगल बी के ऊपर 30 डिग्री का एंगल बनाते हैं। ये एंगल कंपास के साथ बनने हैं। तो ये बेटा पहले इसके में आर्क लगाई और पहले 60 का एंगल, फिर 60 जी और 0 का, 0 60 का हाफ किया तो ये हाफ करने का मेथड पहले आपको बताया हुआ है, तो ये 30 डिग्री का एंगल बन गया। अब इसी तरह ए पॉइंट के ऊपर एंगल बनाते हैं ए पॉइंट के ऊपर आर्क लगाई और ये पहले 60 का और ये 120 का, 60 और 120 का का पहले बाइसेक्ट करेंगे तो ये 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा। जो 45 का एंगल है ये 90 का हाफ भी करके बना सकते हैं या 30 और 60 का हाफ करके भी बना सकते हैं, दोनों ऑप्शन ही होते हैं। तो मैंने क्योंकि अब लाइन आगे लगा दी तो मैं अब 90 का हाफ कर लेता हूँ। तो ये बेटा 90 डिग्री का एंगल बना दिया। डॉटर लाइन हमने ड्रा की है क्योंकि ये हमारा असल एंगल नहीं है, हमने उस तक पहुंचने के लिए ये एंगल बनाया है। तो अब ये ज़ीरो है, ये 90 है, इन दोनों का हाफ करेंगे तो 45 बन जाएगा। तो कंपास को इस आर्क से ज़्यादा थोड़ा सा खोल लें और पहले ज़ीरो पे रख के एक आर्क लगा दी, फिर इसी तरह 90 पे रख के दूसरी आर्क लगा लेनी है। तो इस डायरेक्शन में हमारा जो एंगल बनेगा ये 45 डिग्री का एंगल होगा, 45 डिग्री का। तो ये बेटा 45 डिग्री का एंगल बन चुका है। अब इसमें जो हमारी एक्स्ट्रा आर्क्स होती है ना, जो बड़ी बड़ी होती हैं, उसको हम थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं क्योंकि अब हमने इसके right bisector ड्रा करने हैं, तो इसको ताकि हमारी जगह थोड़ी सी ज़्यादा हमें क्लियर जगह मिल जाए। बिल्कुल रेज ना करें ताकि हमारी वर्किंग भी हमने शो करनी होती है, तो कुछ चीज़ को रेज कर लें। अब राइट बाइसेक्टर का मेथड मैंने पहले भी आपको बताया हुआ है, फिर भी दोबारा से पहले इस ये सी पॉइंट बन गया। पहले मैं बी सी का ही राइट बाइसेक्टर ड्रा करता हूँ। राइट बाइसेक्टर ड्रा करने का मेथड बड़ा ये बताया ना। अब हम ये वाली लाइन बी सी का कर रहा हूँ, जो सा मर्जी आप कर सकते हैं पहले तो, क्योंकि मेरा पेज जिस डायरेक्शन में पड़ा हुआ है मैं इसको कर लेता हूँ क्योंकि मैंने सामने कैमरे को भी देखना होता है। तो कंपास को हाफ से ज़्यादा खोल लें, एक आर्क ऊपर और दूसरी आर्क इस लाइन के दूसरी तरफ। अब कंपास को इतना ही खोले खोले, एक आर्क ऊपर जो पहली आर्क को कट करे, पहली कॉस को कट करे, और दूसरी आर्क नीचे। लेकिन ये पहली आर्क थोड़ी छोटी है, हम उस आर्क को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ये कर लेते हैं। और मैं ये जो पहली आर्क है ना जो थोड़ी सी एक्स्ट्रा थी उसको मैं रेज भी कर लेता हूँ। अब ये दोनों साइड पे जिस पॉइंट पे ये आर्क एक दूसरे को कट करनी है, इसकी डायरेक्शन में हमने एक लाइन ड्रा कर देनी है। इस लाइन को जितना मर्जी हम लंबा खींच सकते हैं। तो इसको वैसे मैं कलर और देता हूँ या मार्कर से ताकि आपको डिफरेंट नजर आए। अब आपने ये देखना है कि ये ये जो राइट बाइसेक्टर है ये इस बीसी लाइन को एक तो हाफ पॉइंट पे इसको कट कर रहा होगा, दूसरा ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो बेटा इन जो जो राइट बाइसेक्टर है इसको कोई अगर नाम देना चाहें तो भी ठीक है, अगर नहीं नाम देना तो ऐसे ही हम कह देंगे right bisector of BC. इसी तरह अब हम दूसरे का ए बी का मैं कर लेता हूँ राइट बाइसेक्टर। कंपास को प्रकार को हाफ से ज़्यादा खोल लेना है। ए बी को बाइसेक्ट करने लगा हूँ, पहले ए और बी को पे ऊपर बारी बारी मैं एक आर्क ऊपर और दूसरी आर्क नीचे। इस तरह कंपास को इतना ही खोले खोले। अब दूसरे पॉइंट पर रख के एक आर्क ऊपर दूसरी आर्क नीचे। पहली आर्क छोटी है, उसको मैं थोड़ा सा और बढ़ा लेता हूँ। ये हो गया। अब इसमें जो एक्स्ट्रा आर्क्स हैं उसको मैं रेज कर देता हूँ, मिटा देता हूँ। तो अब बेटा ये ऊपर नीचे दोनों आर्क जिस पॉइंट के ऊपर कट कर रही हैं, इस डायरेक्शन में हमने एक लाइन ड्रा कर देनी है जो कि ए बी साइड का राइट बाइसेक्टर होगा, عمودی ناصف होगा। इसको जितना मर्जी हम एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है, जितनी हमें चाहिए होगा। हमें ज़्यादा वही वहाँ तक चाहिए होता है जहाँ पे ये एक दूसरे को मिल रहे हों। तो जैसे ये यहीं पे दो मिल गए तो फिर डेफिनेटली जो तीसरा भी होगा वो भी इसी पॉइंट पे इनको मिलेगा। तो ये दूसरा राइट बाइसेक्टर हो गया। अब ए सी साइड का राइट बाइसेक्टर ड्रा करते हैं। अब देखिए कंपास को हाफ से ज़्यादा खोल लिए, और भी ज़्यादा खोल सकते हैं, इसमें हमारी मर्जी होती है, लेकिन कम से कम हाफ से ज़्यादा हो। एक आर्क उस साइड के उस तरफ, एक उस तरफ। अब कंपास को उतना ही खोले खोले, एक आर्क उस तरफ, दूसरी आर्क इस तरफ। तो ये वाली आर्क थोड़ी छोटी है, इसको और बढ़ाना पड़ेगा। ये हो गया। दूसरी साइड पे भी बढ़ा देते हैं। अब इसमें जो एक्स्ट्रा आर्क्स लगी हुई हैं उसको मैं अरेज कर देता हूँ। अब ये दोनों आर्क्स ऊपर और नीचे जहाँ पे दोनों आर्क्स मिल रही हैं, इस डायरेक्शन में हमने एक लाइन ड्रा कर देनी है जो कि इस ए सी साइड का राइट बाइसेक्टर होगा। तो ये मैंने ग्रीन कलर में ए सी साइड का राइट बाइसेक्टर ड्रा किया। इसमें आप देखें कि ये तीनों राइट बाइसेक्टर एक दूसरे को जिस पॉइंट पे कट कर रहे हैं, एक ही पॉइंट पे कट कर रहे हैं, उसको कोई नाम दे देते हैं। ओ का मैं नाम दे रहा हूँ, तो ये इसका ओ होगा राइट बाइसेक्टर, यानी इनका जो, जो पॉइंट ऑफ कंकरेंसी है वो ओ है। तो इस तरह ये हमारी लाइन होती हैं। तो इसमें देखिए ये वेरीफाई भी हो गया कि तीनों राइट बाइसेक्टर एक ही पॉइंट के ऊपर एक दूसरे को मिल रहे हैं। सेकंड पार्ट में बेटा ये डाटा दिया हुआ है, एक साइड जो है बी सी, एंगल ए दिया हुआ है थर्टी और एंगल बी दिया हुआ है सिक्सटी। तो हमारे पास जो साइड है वो बी सी है, तो बी के ऊपर जो एंगल ड्रा करना वो तो हमारे पास है, लेकिन जो ए के ऊपर एंगल है वो एंगल यहाँ नहीं दिया हुआ है। तो पहले हम सी का एंगल फाइंड कर लेते हैं। हमें पता है कि ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम वन एटी होता है, तो वन एटी ए में से ये दोनों एंगल माइनस कर देंगे तो हमारे पास एंगल सी की वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरह से हमारा एंगल सी फाइंड हो जाएगा। अब पहले हम बी सी साइड ड्रा कर लेते हैं। तो ये बी सी साइड ड्रा कर ली। अब बी के ऊपर सिक्सटी का और सी के ऊपर नाइन्टी डिग्री का एंगल हमने ड्रा करना है पहले। तो ये पहली आर्क सिक्सटी की होती है, तो अब सिक्सटी का एंगल ही बनाना था, तो हम सिक्सटी का एंगल ड्रा कर देते हैं। ये सिक्सटी का एंगल हो गया। ये सिक्सटी और वन ट्वेंटी का हाफ किया तो ये नाइन्टी की आर्क्स बन चुकी हैं। अब इस डायरेक्शन में हमने ये लाइन ड्रा कर देनी है, जो कि हमारा 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा। बी सी और इस पॉइंट का नाम हो जाएगा ए पॉइंट। तो आप चाहे डी से मेजर करके देख लेना, ये एंगल अपने आप भी 30 डिग्री का हो जाएगा। ये 90 डिग्री का हमने किया और ये पहला 60 डिग्री का था। अब इन तीनों साइड के हमने राइट बाइसेक्टर, عمودی ناصف या जिसको राइट बाइसेक्टर है वो ड्रा करनी है। तो ये पहले मैं ए सी साइड का राइट बाइसेक्टर ड्रा कर लेता हूँ। कंपास को हाफ से ज़्यादा खोल लें, एक आर्क ऊपर दूसरी आर्क नीचे। इसी तरह आप कंपास को दूसरे पॉइंट पर रख पे ए पे, एक आर्क ऊपर दूसरी आर्क नीचे। इस आर्क को थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं ताकि वो अच्छी तरह से पहली आर्क को कट कर जाए। ये हो गया। अब इन दोनों जो पॉइंट्स हैं जहाँ पे दोनों आर्क मिल रही हैं, दोनों कौसें मिल रही हैं, इस डायरेक्शन में हम एक लाइन ड्रा कर देंगे जो कि हमारा राइट बाइसेक्टर होगा, ए सी का राइट बाइसेक्टर होगा। तो ये बेटा ए सी साइड का राइट बाइसेक्टर ड्रा हो चुका है। राइट बाइसेक्टर जो होता है ना, ये मिड पॉइंट होता है, बाइसेक्ट कर रहा होता है। देखिए इधर इस पॉइंट से ए तक भी उतना ही फासला है। आप कंपास को इस तरफ करेंगे तो इधर देखें सी तक भी उतना ही फासला है। तो ये होता है बाइसेक्ट भी कर रहा होता है और साथ 90 डिग्री का एंगल भी बना रहा होता है। अब बी सी साइड का राइट बाइसेक्टर ड्रा कर लेते हैं। तो ये बी सी साइड का एक ऊपर आर्क और एक आर्क नीचे, दोनों आर्क जहाँ पे कट कर रही हैं इस डायरेक्शन में अब हम एक लाइन सेगमेंट ड्रा कर लेते हैं जो कि हमारी बी सी साइड का राइट बाइसेक्टर होगा। ये हो गया। अब इसी तरह अब ए बी साइड का राइट बाइसेक्टर ड्रा करते हैं। अब ए बी साइड का राइट बाइसेक्टर ड्रा करना है, एक कंपास ऊपर आर्क, एक आर्क ऊपर और दूसरी आर्क उस साइड की दूसरी तरफ। अब कंपास को इतने खोले खोले ए पॉइंट पे रख के एक आर्क उस तरफ दूसरी आर्क उस तरफ। अब ये दोनों आर्क आपस में कट कर रही हैं, इस डायरेक्शन में हमने एक राइट बाइसेक्टर ड्रा कर देना है। तो जहाँ पे ये दोनों आर्क आपस में कट कर रही थी उस डायरेक्शन में हमने जब लाइन ड्रा की तो ये हमने देखा कि ये जो तीसरी जो राइट बाइसेक्टर है ये भी उनको उसी पॉइंट के ऊपर जाके मिला है। ये इनकी कॉन्क्रेंसी, पॉइंट ऑफ कॉन्क्रेंसी है।
तो इसको ओ का नाम दे देते हैं। तो जो 90 डिग्री ट्रायंगल होती है ना, जो राइट एंगल ट्रायंगल होती है, उसका जो होते हैं, जो राइट बाइसेक्टर है वो उसकी जो बड़ी साइड होती है, जो उसका हाइपोटेन्यूज होता है ना, उसके ऊपर ही मिलते हैं। इस तरह आपने एल्टीट्यूड भी देखा होगा, वो भी 90 डिग्री की जो ट्रायंगल होती है, जो राइट एंगल ट्रायंगल होती है, उसके भी उसके हाइपोटेन्यूज के ऊपर ही वो मिलते हैं। तो ये पार्ट बेटा कंप्लीट हो चुका है। इनके जो स्टेप्स होते हैं वो जैसे मैंने भी यहाँ पे लगाए हुए हैं वीडियो में, आपको सामने नजर आ रहे हैं, लेकिन आपने अपने मुताबिक भी उसमें तब्दीली कर सकते हैं। उसमें जो नाम है, ये ट्रायंगल का नाम तो यही रहेगा, तो बाकी आप अपने तरफ से भी उसमें कोई शॉर्ट कर सकते हैं, कोई उसको मजीद तफसील से लिख। तो ये बेटा थर्ड पार्ट का डाटा दिया हुआ, ए बी साइड है, ए सी साइड है और एंगल ए है। तो हम ये इसमें से जो सी मर्जी साइड पहले ड्रा कर लें, ए दो ए एंगल जो है ना, ए पॉइंट दोनों में ही है, तो जो सी मर्जी हम इसमें साइड पहले ड्रा कर सकते हैं। तो सबसे पहले A B side 2.4 draw कर ली है। अब ए एंगल के ऊपर हम 120 डिग्री का एंगल ड्रा करेंगे। तो ये बेटा ए पॉइंट के ऊपर 120 डिग्री का एंगल ड्रा कर लिया। अब तीसरी साइड है ए सी, ए सी, ए के ऊपर कंपास को रख के 3.2 सेंटीमीटर कंपास को खोलेंगे और इसके ऊपर एक आर्क ड्रा करते हैं। तो ये कंपास को 3.2 सेंटीमीटर खोल लिया और ये ए सी इस लाइन के ऊपर जो पहले एंगल की लाइन है इसके ऊपर हमने ये आर्क ड्रा की, इसको सी का नाम दे दिया। अब बी को सी से ज्वाइन करते हैं, बी को सी से ज्वाइन कर दिया। अब हम इनके राइट बाइसेक्टर ड्रा करते हैं। पहले बी सी के कर लेता हूँ। कंपास को इसके हाफ से ज़्यादा खोल लें, एक आर्क ऊपर और दूसरी आर्क नीचे। आप कंपास को इतना ही खोले खोले सी के ऊपर रख लेना है, एक आर्क ऊपर दूसरी आर्क नीचे। ये हमने बी सी साइड का राइट बाइसेक्टर में ड्रा कर रहा हूँ। अब इसी डायरेक्शन में हमने एक जो लाइन है वो ड्रा कर लेनी है। ये इसका एक राइट बाइसेक्टर ड्रा हो चुका है। अब ए सी, ए सी साइड है ना ये वाली, इसका मैं राइट बाइसेक्टर ड्रा करता हूँ। इसके रख के ए पॉइंट पर रख के हाफ से ज़्यादा खोल लें, एक आर्क ऊपर उस तरफ और एक उस साइड के उस तरफ। अब कंपास को उतना ही खोले खोले, एक आर्क उस तरफ और एक आर्क जो क्रॉस है वो उस साइड के दूसरी तरफ। अब इनको दोनों पॉइंट्स को हम आपस में इस डायरेक्शन में एक लाइन ड्रा कर देते हैं। तो ये रेड कलर में मैंने ए सी का राइट बाइसेक्टर ड्रा कर दिया عمودی ناصف। अब ए बी साइड है, इसका राइट बाइसेक्टर ड्रा करता हूँ। तो ए बी का राइट बाइसेक्टर ड्रा कर रहा हूँ, एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे। ये आर्क है दोनों जिस पॉइंट पे कट कर रही है, ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है। इन दोनों पॉइंट की डायरेक्शन में राइट बाइसेक्टर ड्रा करता हूँ। ये दोनों पॉइंट है, इन पॉइंट की डायरेक्शन में तो अब देखा बेटा ये तीनों जो राइट बाइसेक्टर हैं वो एक ही पॉइंट के ऊपर मिले हैं, ये इनका पॉइंट ऑफ कॉन्करेंसी है, हम नुक्ता है ये। तो ये बेटा कंप्लीट हो चुका है। बाकी इसके स्टेप्स भी आपके सामने आ रहे हैं, जो कंस्ट्रक्शन स्टेप्स हैं। इसमें आपने गौर किया कि जो ट्राई एंगल 90 डिग्री की होती है, राइट एंगल होती है, उसका जो, जो पॉइंट ऑफ कॉन्करेंसी है वो जो, जो, जो तीनों लाइनों में मिलती हैं वो हमेशा उसकी जो बड़ी साइड होती है उसके ऊपर मिलती हैं, जो हाइपोटेन्यूज होता है, ठीक है। इसी तरह जो ट्राई एंगल जिसमें एक एंगल 120 से मगर 90 से ज़्यादा होता है, जो ऑब्ट्यूज ट्राई एंगल होती है, हादातुज़ ज़ाविया मुसल्लस, उसमें जो वो तीनों साइड हैं वो उस ट्राई एंगल के बाहर की जानिब मिलती हैं। इसी तरह अगर कोई ट्राई एंगल 90 डिग्री से कम हो, ठीक है, एक्यूट ट्रायंगल, उसमें वो तीनों जो लाइनें होती हैं वो उस ट्रायंगल के अंदर मिल रही होती हैं। तो बेटा उम्मीद है कि आपको ये समझ आ गए होंगे। बाकी आप इसको अच्छी तरह से कीजिएगा, कोई भी प्रॉब्लम हो ज़रूर आप कमेंट्स।